तो दोस्तों विनोबा भावे यूनिवर्सिटी semester 3 का आज हम लोग बात करने वाले हैं history generic paper, ठीक है। तो जितने भी लोग एग्जाम देने वाले हैं history generic paper semester 3 में, ठीक है, उसमें हम बताएंगे आपको सबसे पहले 10 गो इम्पोर्टेंट, एकदम इम्पोर्टेंट जरूर भिड़ेगा, ठीक है, सब्जेक्टिव क्वेश्चन। उसके बाद हम लोग बात करेंगे आपका ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन, ठीक है। तो सबसे पहले हम लोग सब्जेक्टिव को देख लेते हैं। चलिए, तो अरे यार हम कहाँ आ गए, देखिए इसमें हमारा पहला क्वेश्चन बनता है। एक चीज़ तो मैंने बताना भूल ही गया कि आपके जो क्वेश्चन आएंगे वह मध्यकाल इतिहास से आएगा, यानी कि मेडिवल इंडिया से आएगा क्वेश्चन, ठीक है, मेडिवल इंडियन history, ठीक है, जिसमें 1206 से लेकर के आपका एकदम, आ, यहाँ पे आ जाइए अठारह सौ सत्तावन के आसपास तक पूछा जाएगा, ठीक है। एग्जैक्टली मैं बता ही देता हूँ, यहाँ पे तो लिखा होगा 1206 से 1707 तक यहाँ पे आपको जानना है, ठीक है, और उसी के बेस पे इसको पूरा का पूरा तैयार किया गया है। पहला क्वेश्चन, शिवाजी का प्रारंभिक जीवन, ठीक है, शिवाजी का प्रारंभिक जीवन, विजय एवं प्रशासनिक व्यवस्था का वर्णन करना है, ठीक है। इसका जन्म कहाँ हुआ, इनकी माता का नाम, इनके गुरु, ठीक है, और मंत्री, अष्टप्रधान, बस ये इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं। फिर गुल्लीवार युद्ध, इसके बारे में जान लेना है। अगला है मुगल साम्राज्य का विघटन के विभिन्न कारणों की व्याख्या करें, ठीक है। मुगल साम्राज्य का विघटन कैसे हुआ, किन किन कारणों से मुगल साम्राज्य खत्म हो गया, योग्य शासक की कमी हो गई, ठीक है, तारा शाह, शाहजहाँ के पुत्रों में उत्तराधिकार का युद्ध हो गया, ठीक है, फिर आपका इन सब कारणों को बताना है। आगे देख लेते हैं, नेक्स्ट है हमारा यहाँ पे औरंगजेब की दक्षिण विजय एवं धार्मिक नीति का वर्णन करें। तो औरंगजेब जो है, जिसे जिंदा पीर कहा जाता था, इसकी धार्मिक नीति क्या थी, गोलकुंडा पे कैसे आक्रमण किया, ठीक है, और अभी जो हम लोग बोलते हैं ना तेलंगाना, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना सबसे ज़्यादा, वहाँ पे यहाँ वहाँ तक यह कब्जा कर लिया था, ठीक है, तो इस सब के बारे में बताना है। नेक्स्ट है हमारा इसे कि अकबर की धार्मिक नीति एवं राजपूत नीति के बारे में बताइए। तो बताना है कि अकबर युद्ध जीता था और जिससे नहीं युद्ध जीत सकता था उससे विवाह कर लेता था। <laughs> क्या रूल है, नहीं बात से समझो, पहले लात से समझो, नहीं तो फिर रिलेशन बना लेंगे। तो अकबर के बारे में बताना है और इसमें एक चीज़ आपको विशेष रूप से पढ़ना है, मनसबदारी प्रथा के बारे में, ठीक है। मनसबदारी प्रथा क्या था, इसके बारे में आपको जान लेना है, और जजिया कर, इसके बारे में भी जान लेना है। नेक्स्ट है मुगल बादशाह शाहजहाँ के पुत्रों के बीच उत्तराधिकार का युद्ध का वर्णन करें। तो इसके जो जितने भी पुत्र थे, दारा शिकोह हो गया, ठीक है, तो उसमें जो है उत्तराधिकार का पुत्र में अंतिम तो यही जीतता है औरंगजेब, लेकिन उनके बीच जो युद्ध हुआ, भाइयों को कैसे मार दिया, ठीक है, इन सब के बारे में आपको जान लेना है।
नेक्स्ट है हमारा एक क्वेश्चन कि शेरशाह सूरी की प्रशासनिक व्यवस्था एवं राजस्व नीति का वर्णन करें। तो इसमें आपको बताना है कि शेरशाह सूरी का मकबरा बिहार जो सासाराम में है, ठीक है, जीटी रोड जो इन, इन्होंने ही बनाया, इन सब के बारे में बताना है, ठीक है। फिर टैक्स वगैरह कैसे कलेक्ट करते थे, कितना कर लिया करते थे, इन सब के बारे में जानना है। सेवन नंबर हमारा क्वेश्चन है कि अलाउद्दीन खिलजी की प्रशासनिक व्यवस्था एवं बाजार नियंत्रण के बारे में बताइए, ठीक है। तो अलाउद्दीन खिलजी का ये जो बाजार नियंत्रण है, मार्केट कंट्रोल, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है, पूछा जाता है, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा यहाँ पे लोधी वंश की स्थापना और सिकंदर लोधी की उपलब्धियों का वर्णन करना है, ठीक है। तो लोधी वंश की स्थापना और सिकंदर लोधी की उपलब्धि जितनी भी है आपको बताना है। यार क्या बताऊँ, जब घर में कोई आदमी बीमार पड़ जाता है ना, आज कोई बात नहीं, चलिए मेरी माँ वैसे का तबीयत ठीक नहीं है तो वीडियो बनाने का भी मन नहीं होता है, लेकिन क्या करें, बनाना पड़ता है। चलिए आपके भी घर में होगा तो आप लोग समझते होंगे, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा भारत पर मंगोल आक्रमण का क्या प्रभाव पड़ा, इसके बारे में बताइए, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा यहाँ पे, और मंगोल आक्रमण में विशेष रूप से आपको चंगेज खां जितने भी थे आपका मंगोल सब, इस सब के बारे में याद कर लेना है। और तुर्क आक्रमण के बारे में भी पूछा जाएगा कि भारत में तुर्क, तुर्क आक्रमण के कारण और परिणाम के बारे में बताइए, चाहे तुर्क आक्रमण की स्थापना कैसे हुई, इल्तुतमिश और इसकी भूमिका के बारे में बताइए, ठीक है। आक्रमण का प्रभाव और इल्तुतमिश की भूमिका, कुतुबुद्दीन ऐबक की भूमिका, ठीक है। ये सभी तुर्क के थे, टर्की से आए हुए थे। अब चलिए हम लोग ऑब्जेक्टिव कर लेते हैं। तो बोलिएगा कहाँ कहाँ ऑब्जेक्टिव है, हमको तो दिखाई नहीं दे रहा है। चलिए भाई ऑब्जेक्टिव बनाएंगे, ठीक है। देखिए यहाँ पे क्वेश्चन आ सकता है कि इतिहास लेखन में, इतिहास लेखन के साहित्यिक स्रोतों को बताइए। तो साहित्यिक स्रोत में आप लोग किसी भी बुक जो ऑप्शन में रहेगा, रामायण हो गया, ठीक है, ग्रंथ हो गया, उन ग्रंथों का नाम दे दीजिएगा। अगर पूछा जाए कि तूतीय हिंद किसे कहा जाता है, हिंद का तोता किसे कहा जाता है, तो राइट आंसर हो जाएगा अमीर खुसरो, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आ सकता है कि अबुल फजल किसका दरबारी कवि था, तो अबुल फजल जो है अकबर का दरबारी कवि था और इन्होंने ही अकबर की जीवनी लिखी है, अकबरनामा, ठीक है। अकबरनामा अकबर की जीवनी अबुल फजल ने ही लिखी है। यह दो भागों में बांटा गया है अकबरनामा को, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, भारत में तुर्क शासन की स्थापना किसने की, तो राइट आंसर हो जाएगा कुतुबुद्दीन ऐबक, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन फिर पूछा जा सकता है कि कुतुब मीनार को किसने बनाया, तो बनाने का काम जो शुरू किया ना कुतुबुद्दीन ऐबक ने किया, और बीच में इसकी डेथ हो जाती है तो फिर इल्तुतमिश इस काम को पूरा करता है, ठीक है। तो यह भी क्वेश्चन आ सकता है कि कुतुब मीनार का कार्य पूर्ण किसे करवाया, तो इल्तुतमिश ने करवाया, ठीक है।
नेक्स्ट पूछा जा सकता है कि रजिया सुल्तान किसकी बेटी थी? तो कुतुबुद्दीन ऐबक की बेटी थी। और किसके साथ शादी हुआ था? तो इल्तुतमिश के साथ विवाह हुआ था रजिया सुल्तान की। यह भी क्वेश्चन आ सकता है कि भारत की प्रथम महिला शासिका कौन थी? ठीक है, रजिया सुल्तान ही इसका राइट आंसर हो जाएगा। मैं सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन करा रहा हूँ ऑब्जेक्टिव में। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पे आ सकता है कि लोह और रक्त की नीति किसने अपनाई? ठीक है, तो बलबन ने दोस्तों लोह और रक्त की नीति को अपनाया। ठीक है, ब्लड एंड आयरन, ये सभी आपको नोट करना है, मैं केवल बता दूंगा यार। ठीक है, नेक्स्ट है अलाउद्दीन खिलजी। तो यहाँ पे क्वेश्चन आ सकता है कि बाजार नियंत्रण की नीति किसने अपनाई? अलाउद्दीन खिलजी ने। घोड़े दागने की प्रथा किसने शुरू की? अलाउद्दीन खिलजी ने। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है तो, ठीक है। फिर हम यहाँ पे तुगलक वंश में आ जाते हैं। तो मोहम्मद बिन तुगलक आ, क्या है चरित्र और फिरोज शाह। यहाँ पे फिरोज शाह तुगलक के बारे में क्वेश्चन आता है, बहुत ज़बरदस्त क्वेश्चन कि ब्राह्मणों पर जजिया कर किसने शुरू किया? फिरोज शाह तुगलक इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, आगे देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा यहाँ पे सिकंदर लोदी। तो सिकंदर लोदी इसके बारे में उतना क्वेश्चन इंपॉर्टेंट नहीं आता है। मंगोल शासक तैमूर, हाँ तैमूर लंग के बारे में आ सकता है। ठीक है, तैमूर लंग कौन था और यह भारत में किस प्रकार आक्रमण किया। आगे देख लेते हैं तो सूफीवाद, सूफीवाद से क्वेश्चन आ सकता है। यहाँ पे क्वेश्चन आ सकता है कि सूफीवाद में अलवार और नयनार के बारे में क्वेश्चन आता है। ठीक है, अलवार कौन थे? तो अलवार दोस्तों ये विष्णु भगवान के पूजा किया करते थे। ठीक है, जितने भी संत लोग विष्णु भगवान के पूजा किया करते थे वे अलवार। और एक था नयनार, नयनार, ठीक है, नयनार थे शिव भगवान के पूजा करने वाले साधु लोग। ठीक है, नेक्स्ट है हमारा यहाँ पे भक्ति आंदोलन। ठीक है, तो भक्ति आंदोलन में जनरली मीराबाई का नाम आता है। ठीक है, मीराबाई किसकी उपासक थे? तो कृष्ण प्रेमी थी, कृष्ण भक्ति के। नेक्स्ट सल्तनतकालीन स्थापत्य कला के बारे में वर्णन करें, ये भी क्वेश्चन आ सकता है लॉन्ग आंसर टाइप में। मैंने नहीं लिखा है एक दो क्वेश्चन, कितना लिखूंगा यार। ठीक है, तो वो इंपॉर्टेंट थे इसलिए लिख दिया, सल्तनतकालीन स्थापत्य कला। ठीक है, आगे देख लेते हैं। तो हमारा यहाँ पे क्वेश्चन आ सकता है कि भारत में मुगल साम्राज्य की स्थापना किसने की? ठीक है, भारत में मुगल साम्राज्य की स्थापना किसने की? बाबर, राइट आंसर हो जाएगा। पहला आ सकता है यह भी कि पानीपत का प्रथम युद्ध किनके किनके बीच में हुआ? तो बाबर और अब्राहिम लोदी के बीच में हुआ। ठीक है, बाबर और अब्राहिम लोदी। लोदी वंश का संस्थापक कौन था? तो कौन था जी? आ, क्या नाम था? ग्यासुद्दीन बलबन नहीं यार, सिकंदर लोदी। ठीक है, और लोदी वंश का अंतिम, मैं लोदी वंश का संस्थापक बोल रहा हूँ दोस्तों, एक बार देख लीजिएगा। लोदी वंश का अंतिम शासक था, ये था आपका कौन? तो बाबर ने किसको हराया? बाबर ने अब्राहिम लोदी को हराया और यही अंतिम हो गया। ठीक है, तो अब्राहिम लोदी अंतिम था। लोदी वंश का संस्थापक मुझे थोड़ा याद नहीं आ रहा, सिकंदर लोदी होना चाहिए, एक बार आप लोग देख लीजिएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है यहाँ पे। ठीक है, पानीपत का प्रथम युद्ध कब हुआ? तो 1526 प्रथम युद्ध, दूसरा युद्ध 1556।
ठीक है, तीसरा युद्ध सत्रह सौ इकसठ, ठीक है, नोट कर लीजिएगा। आगे देख लेते हैं, तो यहाँ पे हुमायूं किसका पुत्र था? बाबर का बेटा था, ठीक है। और हुमायूं का बेटा फिर कौन हुआ? तो हुमायूं का बेटा हुआ आपका अकबर। अकबर का बेटा शाहजहाँ, सॉरी जहांगीर, जहांगीर का बेटा शाहजहाँ, शाहजहाँ का बेटा औरंगजेब। मतलब बहुत सारा था, औरंगजेब मार के अकेले रह जाता है, ठीक है। आगे देख लेते हैं, क्वेश्चन है शेरशाह। ये क्वेश्चन आता है शेरशाह सूरी का मकबरा कहाँ है? तो सासाराम बिहार में है, ठीक है। जीटी रोड किसने बनाया? शेरशाह ने। और ये भी क्वेश्चन आता है कि चौसा का युद्ध किनके किनके बीच लड़ा लड़ा गया, ठीक है। चौसा का युद्ध दोस्तों पंद्रह सौ उनचालीस ईस्वी में चौसा का युद्ध आपका शेरशाह सूरी और बाबर का बेटा, क्या नाम था बाबर का बेटा? ये हुमायूं के बीच में लड़ा गया था। हुमायूं को मार के भगा दिया था बाग, ठीक है, और भगा दिया था अफगानिस्तान। फिर आ गया एक साल बाद शेरशाह सूरी का जब डेथ हो जाता है उसके बाद, तो पंद्रह सौ उनचालीस में चौसा का युद्ध होता है, ठीक है, और इसमें विजय होती है शेरशाह की। ये भी क्वेश्चन आता है इंपॉर्टेंट। नेक्स्ट है हमारे यहाँ पे अकबर। अकबर के बारे में आता है मुगल साम्राज्य का सबसे प्रतापी राजा शासन कौन था? अकबर, ठीक है। मनसबदारी प्रथा किसने शुरू की? अकबर ने। ये भी क्वेश्चन आता है। अकबर का क्या नाम है बायोग्राफी का, तो ये भी क्वेश्चन आ सकता है कि अकबर की जीवनी किसने लिखी? अबुल फजल ने। और क्या नाम था? तो अकबरनामा, ठीक है, अकबरनामा। और अकबर के सेनापति का क्या नाम था? तो क्या नाम था? मीर कुछ करके नाम था, मैं बोल रहा हूँ यार, कितना बहुत दिन से मैंने भी रिवीजन नहीं किया ना, आप लोग का एग्जाम आ गया तो फिर। नेक्स्ट है जहांगीर और मुगल राजनीति में नूरजहाँ, ठीक है। तो जहांगीर किसका पुत्र था? जनरली क्वेश्चन आ सकता है, तो अकबर का बेटा था। शाहजहाँ के बारे में क्वेश्चन आता है कि लाल किला किसने बनवाया? तो शाहजहाँ ने बनवाया, ठीक है। आगरा में ताजमहल किसने बनवाया? शाहजहाँ ने बनवाया, ठीक है। ये भी क्वेश्चन आ सकता है। एक क्वेश्चन आता है कि शाहजहाँ नामा, क्या क्या यार, जहाँ शाहजहाँ, शाहजहाँ का जो जीवनी है किसने लिखा था? ठीक है, तो नूरजहाँ ने लिखा था, सॉरी जहांगीर, यार बहुत सारा डाउट हो गया दोस्तों, सॉरी मैं बहुत ज़्यादा, चलिए कोई बात नहीं। औरंगजेब के बारे में क्वेश्चन आता है कि औरंगजेब जिंदा पीर किसे कहा जाता है? औरंगजेब को कहा जाता है। ये क्वेश्चन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। चलिए देख लेते हैं। उसके बाद शिवाजी के यहाँ पे क्वेश्चन आएगा कि शिवाजी की माता का नाम क्या था? जीजाबाई, सबको जानते हैं। शिवाजी का राज्याभिषेक कब हुआ? शिवाजी के गुरु कौन थे? ठीक है, ये क्वेश्चन आते हैं इंपॉर्टेंट।
और यहाँ पे मुगल साम्राज्य का विघटन के बारे में तो नहीं आता है। ये क्वेश्चन आ सकता है कि मुगल साम्राज्य के अंतिम राजा कौन थे, तो बहादुर शाह जफर, ठीक है, बहादुर शाह जफर। ये क्वेश्चन थे कुछ इंपॉर्टेंट, और बाकी इधर और कुछ नहीं बचता है। जितने भी मुझे याद था मैंने बता दिया, और मैंने हिंट भी कर दिया है कि कहाँ कहाँ से एक दो क्वेश्चन जिसका आंसर मुझे नहीं मालूम है लेकिन क्वेश्चन याद है मुझे, ठीक है, तो ये क्वेश्चन भी आप लोग फाइंड आउट कर लीजिएगा। देखिए वीडियो पसंद आई हो नहीं आई हो वो तो आपकी मर्ज़ी, लेकिन मुझे जहाँ तक मेहनत मैं कर पाता हूँ आपके लिए करता हूँ। Thank you, bye. इसका अगर आप PDF चाहते हैं कि PDF मिल जाए तो मैं वीडियो को डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ, वहाँ से इसको डाउनलोड भी कर सकते हैं, ठीक है। Thank you, bye.